हेलो दोस्तों, hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम उन प्रश्नों पे बात करेंगे। देखिए KVS के रिजल्ट आप सभी के सामने है, चाहे वो TGT हो, चाहे वो PGT हो या फिर prt, सारे ही प्रश्न पत्रों में ढेरों गलतियां हैं। तो यहाँ उन प्रश्नों को हम क्या करें, कैसे चैलेंज करें और कैसे हम करेक्ट आंसर बताएं। तो यहाँ जो मुझे कुछ चैलेंज वाले प्रश्न मिले हैं वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। इसके अलावा जो प्रश्न आपको पता हो वो भी कमेंट करिएगा, ताकि प्रश्नों का आप सभी के सामने एक आ सके। और एक जो ऐसा प्रश्न हो, यानी कि सपोज़ अगर 10 प्रश्नों पर आप सभी का चैलेंज आ रहा है कि ये 10 प्रश्न गलत है, तो उन 10 प्रश्नों में से जो ऑथेंटिक सोर्स आपको सही ढंग से मिले उसके थ्रू आप उनको चैलेंज करिएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जब करेंगे तो फ़ायदा तभी होगा। तो यहाँ उन प्रश्नों को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आगे आप सभी को प्रश्न दिखा देती हूँ, क्योंकि देखिए इन प्रश्नों का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जो भी प्रश्न डिलीट होते हैं उन सभी प्रश्नों पे, अब इसका मतलब ये नहीं कि ढेरों आप चैलेंज कर दे, नहीं, जिसका आपके पास सही सोर्स हो उनको ही करना है। और क्योंकि चैलेंज के पैसे भी लगने हैं, तो ऐसा तो नहीं है कि आप फ्री में कोई भी चैलेंज कर दोगे, नहीं, पैसे भी लगने हैं। तो ध्यानपूर्वक करिएगा कि कौन से प्रश्नों को हमें चैलेंज करना है और सही सोर्स हमारे पास हो। तो जैसे कि ये सभी एनसीईआरटी की पुस्तकों से आप पढ़ते हैं, तो एनसीईआरटी बेस्ट जो है वो सोर्स आपका है, जहां उन प्रश्नों को आप चैलेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, मानव में ध्वनि कहाँ उत्पन्न होती है, ये प्रश्न है। और इसका जो सही उत्तर माना जाए तो वो है स्वरतंत्री। अब आयोग KVS के द्वारा क्या माना गया है मैं देखती हूँ। तो प्रश्न नंबर जो था वो था 27, तो 27 था, तो 27 का जो यहाँ पे आप देख सकते हैं 27 का है 3 ऑप्शन। तो यहाँ KVS के द्वारा जो है कंठ को सही ऑप्शन दिया गया है, लेकिन ऑप्शन क्या है हमारे पास, सही स्वरतंत्री। तो आप इस प्रश्न को जो है चैलेंज कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन। तो नेक्स्ट जो है वो मैं आगे लेती हूँ, 65 पे जा रही हूँ। देखिए बहुत सारे ऐसे प्रश्न होंगे, ज़रूरी नहीं कि जो मैं लगा रही हूँ वही होंगे, और भी होंगे। यहाँ मैं कुछ ही प्रश्नों को लेके चल रही हूँ। तो और देखिए चैलेंज का फ़ायदा ये नहीं कि सिर्फ 4 लोगों को होगा, नहीं, चैलेंज का फ़ायदा उन सभी लोगों का होगा।
चाहे उन्होंने आंसर जो है आपने गलत किए हों, चाहे आंसर आपने सही किए हों, तो उन गलत प्रश्नों का फ़ायदा या जिसका उत्तर गलत है, क्योंकि इसमें उत्तर भी गलत है, यहाँ ये नहीं है कि सिर्फ प्रश्न ही गलत है, यहाँ उत्तर भी गलत है, तो इसलिए उन चीज़ों को देख लीजिएगा। अब यहाँ पे प्रश्न है कि अधिगम के लिए निम्नांकित में से क्या अपरिहार्य है। अब यहाँ पे जो KVS ने माना है वो है तीन, लेकिन अधिगम के लिए जो आवश्यक चीज़ मानी गई है वो है रुचि। तो यहाँ दूसरा जो है ये प्रश्न इस पे आप चैलेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन जो हम देखते हैं वो क्या है, देखिए प्राचार्य की शैक्षणिक भूमिका क्या है। प्राचार्य यानी कि प्रिंसिपल की जो भूमिका है वो क्या है। तो यहाँ KVS ने जो है माना है अध्यापकों को पाठ का प्रदर्शन जो है वो डेमो देना, ये माना है। लेकिन जो करेक्ट आंसर है वो है समय सारणी बनाना। जो मेन प्रिंसिपल का काम होता है वो समय सारणी वही बना के देता है। तो यहाँ आप इन प्रश्नों के जो ऑथेंटिक आंसर हो उनको देखिए और उन प्रश्नों को चैलेंज करिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा कविता संग्रह निराला का नहीं है। तो देखिए निराला का गीतिका, नए बेला, ये दोनों तो निराला के हैं। यहाँ KVS के आंसर की मैं बात कर दूं कि KVS ने इसका क्या आंसर माना है, तो देखिए KVS ने इसका आंसर जो है निराला का संग्रह नहीं है, काव्य संग्रह नहीं है, बेला को माना है, जबकि ये उत्तर गलत है और इसका सही उत्तर है नए पन्ने। तो आप जो है KVS की एनसीईआरटी की जब बुक देखेंगे उसमें भी आपको इसका ऑथेंटिक आंसर मिल जाएगा। निराला का जीवन परिचय देखिएगा और उसमें आप इसको टिक करिएगा और इस प्रश्न पे आप चैलेंज कर सकते हैं। अब अगला देखिए यहाँ पे प्रश्न है फणीश्वरनाथ रेणु की निम्नांकित रचनाओं में कौन सी जो रचना है वो संस्मरण नहीं है। यहाँ पे नहीं पूछा है, लेकिन इसमें अगर बात करें तो ये जो सारे हैं नेपाली क्रांति की कथा, श्रुत अश्रुत पूर्व और ऋण जल धन जल, ये तीनों ही संस्मरण नहीं है। ये तीनों क्या है, रिपोर्ताज है। केवल वन तुलसी की गंध जो है वो संस्मरण है। अब यहाँ पे अकेला, यहाँ पूछा कि कौन सा संस्मरण नहीं है, तो यहाँ पे तो तीनों ही संस्मरण नहीं है, ये तीनों संस्मरण नहीं है, रिपोर्ताज है। तो यहाँ पे जो KVS ने आंसर माना है वो है वन, नेपाली क्रांति की कथा कथा को जो है माना है इसका उत्तर, लेकिन ये गलत है, इसमें उत्तर ही हम कह सकते हैं गलत है। यहाँ पूछा गया है कि संस्मरण नहीं है, तो यहाँ तीन ऑप्शन है जो संस्मरण नहीं है, और वन तुलसी की गंध जो है अकेला संस्मरण है, बाकी ये तीनों जो है रिपोर्ताज है। तो आप इस प्रश्न को जो है हंड्रेड परसेंट चैलेंज कर सकते हैं और आप इसके लिए एनसीईआरटी की बुक से भी सोर्स ले सकते हैं। अब यहाँ पे अगला प्रश्न है, कृष्णा सोबती की निम्नलिखित रचनाओं में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अब यहाँ पे जो ए लड़की है वो उपन्यास लिखा हुआ है, जबकि ये लंबी कहानी के अंतर्गत आता है। उसके बाद देखिए KVS ने जो है इसका आंसर दो माना है, दिलो दानिश जो है वो कहानी संग्रह है ये माना है, जबकि दिलो दानिश क्या है, उपन्यास है, तो ये तो इसका उत्तर नहीं है, तो इसका उत्तर ये भी नहीं है। अब मित्रों मर जानी वो भी कहानी संग्रह है। अब इसके लिए जो ऑथेंटिक सोर्स की बात करें तो KVS का सॉरी एन एनसीईआरटी की मैं बुक दिखा देती हूँ। तो देखिए ये एनसीईआरटी की जो बुक है उसी में लिखा हुआ है कि जो दिलो दानिश, ए लड़की, ये सारे क्या है, उपन्यास है, और मित्रा मरजानी कहानी संग्रह है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ क्या है, तो इसके लिए आप ये ऑथेंटिक सोर्स जो है वो दे सकते हैं। इसी प्रकार से बाकी भी प्रश्न देख लीजिएगा जो प्रश्न आपको लगते हैं कि चैलेंज वाले हैं, और कमेंट सेक्शन में उन प्रश्नों को चैलेंज भी करिएगा, बताइएगा कि आपके अनुसार और कौन-कौन से प्रश्न हैं जो चैलेंज किए जा सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और ज़रूर करिएगा, क्योंकि यहाँ आपको इसी प्रकार की वीडियो मिलती है। और किसी टॉपिक से रिलेटेड और भी जानकारी चाहिए तो वह भी कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।